हलो एवरीवन वेलकम टू माई यूट्यूब चानल ए एच हलप लाइन कैसे हैं आप लोग सो जैसा कि आप लोग को पता है कि इगनु में हर साल एकैडमी काउंसिल का मीटिंग होता है जिसके हेड होते हैं इगनु के वाइस चांसिलर जिसमें सभी बरे बरे डिसीजन लिये जाते हैं इस बार जो एकैडमी काउंसिल का मीटिंग 13 जून 2022 को कंड़क करवाया गया उसमें एक और बहुत बरा डिसीजन लिया गया है और ये डिसीजन को इगनु में इंप्लिमेंट करने का फैसला किया हलाके यूजीसी ने दो डिगरी एकी साथ एकी टाइम पे सेम यूनिवसिटी या अधर यूनिवसिटी से करने के लिए अल्रेडी 13 अप्रिल को गाइडलाइन्स रिलिस कर दिया था लेकिन इगनु में उसको अभी तक इंप्लिमेंट नहीं किया गया था और इगनु के तर से और कम्प्लीट जरूर देख सीजेगा एच हल्पलाइन्स चानल पर फॉर्स्ट हमाया है तो इगनु के रिलेटेड हरे की ट्रॉस्टेड इंफरमेशन पाने के लिए चानल को जुरूर सब्सक्काइब कर ले और इगनु के रिलेटेड किसी मिता के डाउट के लिए आप लेकर जिसके बारे में मैंने आप लोग को वीडियो के मादम से बताया हुआ है ठीक है लेकिन अब जो डिसिजन लिया गया है ये भी बहुत सारे इस्टोयन का पेंडिंग डिमांड था और ये बहुत अच्छा खबर है वो सब इस्टोयन के लिए जो ज़्यादा सज़ाद करना चाहते है कम प्रक्राइब क्योंके अब इगनो में 2 जो दो परत। इन्ह लागा ना चाहते हुँ लेकिन ईगनो है उन्हान पर की सीज इंप्लेमेंट करते हुट अपना यह सब तर्मेंट के सबढ़ तर्मेंट इन्ह को मीजुत ज़ेवाइ क्योंकि एकदम पुरा अलग rules and regulation है तो उसमें implement करने में कुछ सो changes होते है क्या क्या IGNU ने changes किया है और notification में क्या क्या बता है उसको समझ लो सबसे पहला now point में तो यह बताया गया है कि कोई भी student अगर कोई एक bachelor degree या master degree किसी regular university से कर रहा है तो at the same time वो IGNU से भी कोई भी bachelor degree या master degree कर सकता है यह अभी allow कर दिया गया है और इसी session से ही allow कर दिया गया है यह अभी आप लोग जो fresh admission ले रहे हो जुलाई 22 session के लिए तो जब admission start किया गया था उस वाक यह चीज allow नहीं था उस वाक जो admission fact वाला जो option है frequently asked question उसमें यह चीज mention किया गया था कि आप सिर्फ एक certificate और एक degree कर सकते हो लेकिन दो degree एक साथ नहीं कर सकते है ठीक है लेकिन अभी इस चीज़ को implement कर दिया गया है तो जुलाई 22 session से ही अगर कोई student कोई regular university से कोई भी degree कर रहा है तो at the same time IGNU से भी वो कर सकता है बस यहां पर एक ही चीज़ बताया गया है कि अगर regular university का जो आप exam दोगे उसका exam के date में और IGNU के exam के date में अगर class हुआ तो उसमें IGNU responsibility नहीं लेगा वो आपको manage करना परेगा कि वो exam देना है या ये exam देना है ये सबसे important चीज़ है दूसा number point कि अगर आप IGNU से ही दो degree करना चाहते हो तब क्या rule से regulation है तो इसमें simply ये बोल दिया गया है कि आप IGNU से ही दो bachelor degree कर सकते हैं या दो master degree कर सकते हैं लेकिन यहां पर एक important rule ये implement किया गया है कि ये दोनों आप दो separate admission cycle में कर सकते हैं एक ही admission cycle में नहीं कर सकते हैं admission cycle मतलब IGNU में दो session होते हैं एक होता है July session और एक होता है January session ठीक है तो आप दो degree कर सकते हैं same time लेकिन आपको अलग-अलग admission cycle में admission लेना होगा यानि कि अगर मानलो अभी आपने जुलाई सेशन में एडमिशन लिया तो अगर आपको इगनू से ही कोई और डिगरी करना है तो आप जनवरी सेशन में और प्रोग्राम में एडमिशन लेके कर सकते हो एक ही academic cycle में वो applicable नहीं होगा दो अलग academic cycle में होगा तो दोनों similar डिगरी ही होगा बस academic cycle अलग होगा six month का differences होगा ठेक है पहले ये भी चीज़ allow नहीं था तो ये एक term and condition को add कर दिया गया in case of two UG and PG program in online mode या audio mode दोनों में ही separate admission cycle में ही आपको admission लेना परेगा one program in January and another program in July तो ये चीज़ समझ में आगे आप लोग को कि इगनू से अगर दो डिगरी आप okay now यहाँ पर एक और important चीज में में इंसर करना चाहूंगा क्योंकि सबसे ज़्यादा यही करते हैं student की B8 वाले student के बारे में मैं बात कर रहा हूं की regular से B8 कर रहे हैं और IGNU से कोई भी master degree कर रहे हैं या फिर regular से master degree कर रहे हैं और IGNU से B8 कर रहे हैं तो वहाँ पर आप a bit of regulatory bodies like AICTE, NCTE and INC will not be permitted till such time the regulatory bodies come out with their respective guidelines in this regard तो AICTE आप लोगो पता है All India Council for Technical Education, NCTE मतलब National Council for Teacher Education and INC मतलब Indian Nursing Council ठेक है तो यह regulatory bodies है उसमें से B8 का जो भी B8 आप करते हो जिस भी university से तो वो सभी recognize होता है NCTE के द्वारा ठीक है तो IGNU ने यह बोला है कि अगर ऐसा program आप कर रहे हो जो यह तीनो regulatory bodies के अंडर में आता है जैसे engineering कर रहे हो तो AICTE के अंडर में आएगा NCTE कर रहे हो तो वो NCTE के अंडर में आएगा अगर कोई BAC nursing कर रहे हो तो वो INC के अंडर में आएगा तो यह regulatory bodies के अंडर में कोई अगर program है तो उसके लिए यह permissible तभी होगा 2 degree जब NCTE या INC या AICT अपने तरफ से guidelines release करेंगे तब अभी तक फिलहाल जब मैं यह video बना रहा हूँ तो NCTE के तरफ से ऐसा guidelines release नहीं कियागा लेकिन release कर दिया जाएगा बहुत जल्दी ठीक है तो फिर वो allow हो जाएगा अभी के लिए फिलहाल वो चीज नहीं है हलाखे UGC ने अपने guidelines में बता दिया था और UGC के तरफ से guidelines release हो गया तो ऐसा कोई tension की बात नहीं हो जाएगा लेकिन अभी के लिए फिलहाल के लिए पर्मिटेड नहीं है जब तक उनके तरफ से कोई notification या guidelines release नहीं किया जाए तब तक ठेक है तो यह चीज़ आप लोको समझ में आ गया अगर कोई student दो प्रगाम में admission ले रहा है और दोनों के courses same हो जा रहे है तो ऐसे condition में क्या होगा और यह तब होगा जैसे माल लो इगनू में दो bachelor degree अगर कोई कर रहा है तो अगर कोई और भी other courses है आपने दिखा होगा ability enhancement course है skill enhancement course है उसमें similar courses है BAG के लिए भी same है become g के लिए भी same है BAC g के लिए भी same है ठीक है तो अगर माल लो को student एक ही साथ BA भी कर रहा है एक ही साथ BAC भी कर रहा है तो उनके लिए अगर दो paper दोनों में same है तो बोला गया है यह कि इगनू के तरफ से उनको एक alternative courses दिया जाएगा बासन मेरा if a student register for two such program where certain number of courses are common the credit of those courses will be given for one program only in such cases the student will be required to pursue similar courses for other program in order to complete it बासन मेरा बोला यह गया है कि अगर similar दो paper रहे तो एक ही को consider किया जाएगा और बाकी other को उसके लिए आपको अलग सा एक और दिया जाएगा similar courses आपको offer किया जाएगा उसमें बता दिया गया जैसे for example in the category of ability enhancement compulsive courses of bachelor degree program courses on waste management sustainable development HIV disability studies may be provided as the alternative courses to the environmental science I mean as alternative to the course on environmental science तो यह जितने भी paper है कुछ-कुछ paper है जो similar रहते हैं B.A.G. में भी same, B.K.M.G. में same और B.A.C.G. में same program तो अगर आपने दोनों program को लिया तो उसमें से एक का consider किया जाएगा दूसरा के लिए आपको alternative option दिया जाएगा वो complete करोगे तब आपका दो degree complete होगा यह चीज clear हुआ? clear हो जाएगा उसमें यह rule applicable नहीं होगा जैसे की become if यह आप लोको पता होगा कि CA के student करते हैं IC, AI और IGNU के collaboration के साथ यह program provide किया जाता है तो ऐसे जितने भी program है जो external agency के collaboration के साथ provide किया जा रहा है उसमें यह rule applicable नहीं होगा उसके बाद से बताया क्या है कि यह rule है 2 degree at the same time करने का यह rule 13 April 2022 को UGC के guidelines के बाद से implement हुआ तो उससे पहले अगर कोई based student ने 2 degree same time किया हुआ तो वह valid नहीं माना जाएगा और last में बताया गया है कि जो policy बनाया गया वह UGC के guidelines के हिसाफ time to time review किया जाएगा साथी साथ जो UGNU के तरफ से पहले जो rule था वह अभी continue रहेगा कि एक साथ आप एक degree के साथ certificate कर सकते हो वह अभी भी जारी है साथी साथ यह भी implement हो जाएगा कि आप 2 undergraduate और 2 post graduate भी साथ साथ कर सकते हो तो आप लोको समझ में आ गया है यह बहुत अचा कर सकते हैं या फिर एक regular से एक open से दोनो open से दोनो ओडियल से या दोनो online से यह सारा चीज ही अब applicable हो गया है बस differences इतना ही है कि अगर आप regular से कर रहे हो एक open से कर रहे हो तब कोई issue नहीं है अगर दोनो open से कर रहे हो या दोनो online से कर रहे हो तो आप इगनूर से कर सकते हो लेकिन दोनों separate admission cycle में एक ही year में कर सकते हो लेकिन separate admission cycle में कर सकते हो और बाकिया जो time and condition है उसको मैंने बता दिया आप लोग को नहीं सुन में है तो वीडियो को फिर से rewind करके देख लेना तो यही सबता है इस वीडियो में इगनूर के तरफ से academic council के meeting में दो degree simultaneously करने के लिए जो implementation करने का policy अपनाया गया है और जो rules and regulation बताया गया उसके बार में मैं आप लोग को detail information दे रहा था मुझे उमीद है कि यह सभी information आप लोग को useful लगी होगे इसलिए वीडियो को like ज़रूर कर दे सभी friend के साथ से एक है ताक उनको भी detail information मिल पाए किसी ब जरूर subscribe कर ले so thank you so much for watching this video have an awesome day thank you so much